नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और इस हफ्ते हम बात करेंगे अर्थव्यवस्था से जो कई नए डेटा पॉइंट हमारे सामने आए हैं और उससे एक चीज साफ है कि दिवाली के बीच में हम सब का दिवाला पिट गया है। अब हमारे बचपन में क्या होता था, दिवाली, दुर्गा पूजा, दशहरा, इसकी टाइम पे हम सबको नए जूते, नए कपड़े ये सब मिलते थे और लोग भी अपने घर की मरम्मत और वाइट वॉश, पेंटिंग वगैरह दिवाली के टाइम ही करते थे। जिन लोगों को दिवाली का बोनस मिलता था वो पूरे साल वेट करते थे, इंतज़ार करते थे कि कब बोनस मिलेगा और वो पूरे साल जो सोच कर रखा था वो टीवी खरीदूंगा या फ्रिज खरीदूंगा या कोई माइक्रोवेव ओवन खरीदूंगा, वो उसी टाइम पर खरीदते थे। खैर, आजकल तो लोग पूरे साल चीज़ें खरीदते हैं, ये उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर का ज़माना है। फिर भी फेस्टिवल सीज़न जिसको कहते हैं हम, त्योहारों का सीज़न, ये एक डेढ़ महीने इसी वक्त कंपनियां सबसे ज़्यादा बेचने की कोशिश करते हैं और दुकानों में भी आप जानते हैं कि बम्पर सेल लगते हैं ग्राहकों को लुभाने के लिए। और इसीलिए दिवाली दशहरा से ठीक पहले सितंबर अक्टूबर के महीने में फैक्ट्रियां ज़्यादा चलती है, शिफ्ट ज़्यादा चलता है। क्यों? क्योंकि सारे कंपनियां ज़्यादा उत्पादन करने की कोशिश करते हैं ताकि दुकानों तक अपना माल पहुंचा सके। लेकिन पिछले तीन महीनों में यानी कि अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में लगातार बिजली की खपत घटती रही है। और अगर हम पिछले अक्टूबर से इस अक्टूबर की तुलना करें तो बिजली की खपत तेरह प्रतिशत घट गई है, मांग तेरह प्रतिशत घट गई है बिजली की। इसका मतलब क्या है? सिर्फ हम जैसे लोग ये नहीं कि लाइट फैन ऑफ कर रहे हैं, जितने भी कारोबारी है या फैक्ट्री है वो भी अभी कम बिजली की खपत कर रहे हैं। और सबसे ज़्यादा जो गिरी है ये दो राज्यों में गिरी है, महाराष्ट्र और गुजरात, जहाँ पे सबसे ज़्यादा औद्योगिकरण हो रखा है, जहाँ पे फैक्ट्रियाँ सबसे ज़्यादा हैं। आप कहेंगे कि हो सकता है कि अक्टूबर में नहीं, इस साल दिवाली पहले आया है तो सितंबर में ही सारा प्रोडक्शन हो गया था, इसलिए खपत शायद सितंबर में ज़्यादा हुआ हो। नहीं, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तीनों महीनों में बिजली की खपत लगातार गिरती रही है। इसका मतलब ये है कि पहले भी फैक्ट्रियां बंद हो रही थी या तो कम चल रही थी। और अब हमारे सामने सितंबर का एक और बहुत ही महत्वपूर्ण डेटा आ गया है जिसको कहते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन यानी कि आईआईपी। ये क्या नापता है? एक औसत बताता है हमको कि देश के सारे खदानों में, फैक्ट्रियों में, पावर प्लांटों में कितना उत्पादन बढ़ा है। आप याद रखिए कि इस टाइम पर फेस्टिवल सीजन में कहा जाता है कि उत्पादन बढ़ेगा, लेकिन पिछले साल की तुलना में उत्पादन घटा है।
अगर पिछले साल 100 चीजों का उत्पादन हुआ था तो इस साल छियानवे से भी कम हुआ है, यानी कि 4.3% घट गया है ये आईआईपी। और याद रखिएगा कि इसी बीच देश की आबादी एक प्रतिशत बढ़ गई है, तो अगर मैं प्रति व्यक्ति उत्पादन देखूं तो वो पांच प्रतिशत से भी ज्यादा घट गया है। इसमें सबसे ज्यादा गिरावट अगर आई है वो है गाड़ियों के उत्पादन में, वो 25% घट गई है। और साथ में Consumer Durables कौन-कौन से होते हैं, जैसे फ्रिज हुआ, टीवी हुआ, माइक्रोवेव ओवन हुआ, इनका भी बहुत तेजी से गिरावट इसमें आया है उत्पादन में, 10% ये भी घट गया है। अब याद कीजिए मैं शुरू से जो बोल रहा हूं ये उन महीनों में हुआ है जब कारोबारी और कंपनियां अपना उत्पादन बढ़ाती है। अगर ऐसे में उत्पादन कम हुआ है, इसका मतलब साफ है कि बहुत सारा माल अभी भी पड़ा हुआ होगा जो बिका नहीं होगा, मतलब कि स्टॉक में है वो अभी दुकानों में इस वक्त जा रही है लेकिन फैक्ट्रियां नहीं चल रही। और जब माल नहीं बिकते हैं तो कारोबारियों का निवेश करने का मूड नहीं बनता है, सीधी बात है। आप देखिए जब माल ज़्यादा बिकता है तो क्या होता है, कारोबारी सोचते हैं कि एक और मशीन लगा लेते हैं, और जब वो मशीन लगता है, ज़्यादा माल बनता है, वो माल और भी बिकता है, तब वो सोचते हैं कि फैक्ट्री को बड़ा कर लेते हैं, एक और शॉप फ्लोर लगा लेते हैं। इसी को निवेश कहते हैं हम। मशीन खरीदना, फैक्ट्री को बढ़ाना या बिल्डिंग खड़ा करना, इसको पूंजी बढ़ाना कहते हैं, Capital Investment कहा जाता है। इस वक्त उनका लगा लगाया मशीन ही पूरा नहीं चल रहा है, जितने मजदूरों को उन्होंने काम पर रखा है उनके लिए पूरा काम नहीं है, तो वो नया निवेश करके करेंगे क्या? हर साल NCAER बोल के एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वो चार सर्वे करते हैं और उससे पता करने की कोशिश करते हैं कि जो कारोबारी हैं, कंपनी के मालिक हैं, उनका मूड कैसा है। क्या वो सोच रहे कि आने वाले दिनों में अर्थव्यवस्था बेहतर होगी, मार्केट बेटर होगा या और भी खराब होगा। इसको कहते हैं बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स। और अक्टूबर का जो लेटेस्ट सर्वे है उससे पता चल रहा है कि कारोबारियों का अर्थव्यवस्था पर विश्वास और भी घटा है। और पिछले सर्वे जो कि जुलाई में किया गया था उसके तुलना में ये कॉन्फिडेंस 13% घटा है और पिछले अक्टूबर के तुलना में 22% घट गया है। यानी कि इस वक्त कारोबारियों का मूड ऑफ है। अक्टूबर 2013 के बाद से ये सबसे बड़ी गिरावट है बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स में। NCAER वाले साथ-साथ एक पॉलिटिकल कॉन्फिडेंस इंडेक्स भी निकालते हैं और इससे पता चलता है कि कारोबारियों में सरकार पर कितना भरोसा है, सरकार की नीतियों पर कितना भरोसा है। आप देखिए कि पिछले सर्वे में, ये बिल्कुल इलेक्शन के बाद हुआ था जुलाई में, उस वक्त सर्वे का जो रिजल्ट आया था उसमें देखा गया था कि जितने भी कारोबारी है उनका सरकारी नीतियों पर काफ़ी सारा भरोसा था। उसके तुलना में जुलाई से अक्टूबर में वो 35% घट गया है। ये भी जुलाई 2013 के तुलना में सबसे बड़ी गिरावट है। तो आप देखिए दोनों जो इंडेक्स NCAER निकालता है बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स और पॉलिटिकल कॉन्फिडेंस इंडेक्स, दोनों छह साल में सबसे नीचे चले गए। अब जब मार्केट का हाल खराब है, अर्थव्यवस्था का हाल खराब है और निवेश करने वालों में मूड नहीं है, तो वो निवेश नहीं करेंगे, ना नौकरियां बढ़ेगी ना उत्पादन बढ़ेगा। और इसी बीच महंगाई दर तेजी से बढ़ रही है। ये पिछले 16 महीनों में यानी कि लगभग डेढ़ सालों में सबसे ऊंचे स्तर पर पहुंच गई है। अक्टूबर का जो महंगाई दर है, जिसको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कहा जाता है, वो चार दशमलव छः दो प्रतिशत ऊपर चला गया है। और अगर हम शहरों का देखें तो वो पाँच प्रतिशत से भी ज़्यादा बढ़ गया है। और इसमें सबसे ज़्यादा बढ़ा है तो खाने की चीज़ों के दाम। ये आप पूरे देश का देखें तो लगभग सात प्रतिशत बढ़ गया है पिछले अक्टूबर की तुलना में, और सिर्फ शहरों का देखें तो लगभग नौ प्रतिशत बढ़ गया है। यानी कि नौकरियां नहीं बढ़ रही है, निवेश नहीं बढ़ रहा है, बढ़ अगर कुछ रहा है तो महंगाई दर। इसी को कहते हैं दिवाली के बीच में दिवाला।